कोई भी रिसर्च और कोई भी शोध इस बात को सिद्ध नहीं करती है कि प्याज के रस से आपका हेयर फॉल रुकता है और आपकी hair growth होती है। जी हाँ, लेकिन मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आप सभी के साथ इतनी सारी रेमेडी शेयर कर चुकी हूँ जहाँ पर onion juice का इस्तेमाल हुआ है और यकीन मानिए यहाँ पर अपने परिवार के साथ शेयर करने के बाद आज मेरे पास इतने सारे लोग हैं जो कि ये टेस्टिमनी दे सकते हैं कि onion juice ने उनके लिए कमाल किया है। कम ऑन फैमिली, वो सभी लोग जिन्होंने onion juice या onion oil का इस्तेमाल किया है, do write down in the comment section ताकि हमारे परिवार के सभी लोगों को मदद हो सके और वो भी अपने लिए बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकें। आज मैं आप सभी के साथ तीन बेहतरीन तरीके शेयर करने के लिए आई हूँ कि कैसे आप onion juice का इस्तेमाल अपने बालों को GROW करने के लिए, हेयर फॉल को सबसाइड करने के लिए और अच्छी सी डेंसिटी पाने के लिए कर सकते हैं। पूरी वीडियो को ध्यान से देखेंगे तो काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा और अगर समझ जाएंगे तो यकीन मानिए आज आप इस वीडियो को देखने के बाद खाली हाथ तो नहीं जाएंगे। This is going to be a very good investment for your hair. आइए बात करते हैं। नमस्कार, प्रणाम, आदाब, सत श्री अकाल। आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और बहुत पॉजिटिव है। जल्दी से नीचे लिखकर बताइए कि आज कैसा महसूस कर रहे हैं। जी नहीं, डे टू डे लाइफ नहीं, कैसा अनुभव कर रहे हैं। Take a pause and understand. सोचिए थोड़े बारे में, अपने बारे में सोचिए, कैसा महसूस कर रहे हैं, इंट्रोस्पेक्ट कीजिए। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आप खुद का स्टेट जानते रहें, राइट। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरा नाम है प्रेरणा, इस चैनल का नाम है preity prerna। बेहतरीन do it yourself remedies आपके बालों के लिए, आपकी त्वचा के लिए और आपकी हेल्थ के लिए मैं यहाँ शेयर करती हूँ, जिनका इस्तेमाल करके मेरा परिवार बहुत खुश है। तो अगर आप भी हमारे परिवार का हिस्सा बनना चाहते हैं तो नीचे एक लाल रंग का बटन है जिस पर सब्सक्राइब लिखा है, बिल्कुल मुफ्त है, कोई पैसा नहीं कटने वाला है। उसको क्लिक करके आप हमारे परिवार का हिस्सा बन जाएंगे। बगल में बेल आइकन है, अगर आप उसको क्लिक कर देते हैं तो मेरे फ्यूचर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको पहुंच पाएंगे और मेरे पूरे परिवार की तरह आप भी यहाँ टाइमली आ पाएंगे। आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने के लिए आई हूं कि कैसे आप onion juice का इस्तेमाल अपने लिए कर सकते हैं, अपना हेयर फॉल रोकने के लिए, अपने hair growth के लिए और बेहतरीन रिजल्ट्स पा सकते हैं। ना सिर्फ तीन तरीके बल्कि बहुत सारे क्वेश्चंस जो कि onion juice से रिलेटेड होते हैं, मैं उन सभी को एड्रेस करने वाली हूं, इसीलिए स्टे ट्यून्ड और प्लीज पूरा समझकर और फिर अपने लिए ट्राई कीजिएगा। कहते हैं ना, you have to see it to believe it, but believe me, ये रेमेडीज ऐसी होती हैं कि you have to believe it to see it. जब आप विश्वास करते हैं तो इनका जो मैजिक होता है ना, वो कई फोल्ड बढ़ जाता है। इसीलिए विश्वास कीजिए और फिर अपने लिए ट्राई कीजिए। सबसे पहला तरीका आप सभी के साथ शेयर करने से पहले मैं ये डिस्कस करना चाहती हूँ कि कौन सा वाला प्याज। जी हाँ, वैसे तो इतने सारे वैरायटी ऑफ प्याज होते हैं, white onion, purple onion, red onion, shallots होते हैं, लेकिन बालों के लिए स्पेसिफिकली सांबर वाला अनियन, वो जो छोटे वाले अनियन होते हैं जिनको इंग्लिश में शैलेट्स कहा जाता है, ये बहुत कमाल के होते हैं। इन्हीं का जूस अगर आप एक्सट्रैक्ट करेंगे तो पिंकिश कलर का आता है। नॉर्मल अनियन का अगर आप एक्सट्रैक्ट करेंगे, भले ही वो पर्पल दिखते हैं, लेकिन उनका जो जूस आएगा वो वाइट ही आता है। इसीलिए अगर आपके पास अवेलेबल है शैलेट्स तो नथिंग लाइक इट, अदरवाइज बाकी भी यूज कर सकते हैं, डुएबल है, लेकिन जो बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे वो शैलेट्स से ही मिलेंगे। अंडरस्टूड? अब बात करते हैं कि जूस कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं। बहुत ही आसान होता है। इन शैलेट्स को आप अच्छे से छील लीजिए, छीलने के बाद अच्छे से धो लीजिए, क्योंकि जो इसका सल्फर कंटेंट जो बाहर की तरफ होता है, वो जो, अ, फंजाई लग जाता है, वो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। उसको अच्छे से वॉश कर लीजिए और आपके शैलेट्स रेडी हैं टू बी ग्राइंडेड। जी हाँ, इसको आप अच्छे से ग्राइंड करेंगे एक ब्लेंडर में लेके, ग्राइंडर ले लीजिए, उसमें अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए और इसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। ये जो पिंकिश जूस है, बस यही है वो टॉनिक जो आपको अपने बालों के लिए इस्तेमाल करना है। एंड ऑल्सो जब भी आप, अ, शैलेट्स का एप्लीकेशन अपने बालों के लिए करें, प्लीज़ मेक श्योर कि आप इसका कंजम्पशन भी करें। आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स दिखाती है अगर वो इंटरनली भी अपडेटेड रहे और एक्सटर्नली तो आप एप्लीकेशन कर ही रहे हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं पहला तरीका, जिसके लिए आपको यही जूस लेना है एक स्प्रे बॉटल में या स्क्वीज बॉटल में, जो भी आपके पास अवेलेबल है, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। और इसमें आपको लेना है equal part of distilled water, नहीं तो गुलाब जल, नहीं तो नॉर्मल ड्रिंकिंग वाटर। कहने का तात्पर्य है कि हम onion juice को डाइल्यूट कर रहे हैं इक्वल पार्ट ऑफ वाटर लेकर। डन। onion juice बहुत स्ट्रांग होता है, आप सभी जानते हैं, छीलते हुए भी प्या-, आ-, आंखों से आंसू आ जाते हैं ना, तो ये बहुत स्ट्रांग रेमेडी होती है। इसीलिए अगर आप इसको पहली बार ट्राई कर रहे हैं तो आप इसको डाइल्यूट कर लीजिए और उसके बाद सीधा अपने बालों में एप्लीकेशन कर लीजिए। अगर आपने बालों में ऑलरेडी तेल लगाया हुआ है तभी भी ये इतनी स्ट्रांग है कि आपके ऑयल को भेद के आपके स्कैल्प में अंदर तक पेनिट्रेट कर सकती है और आपको कोई परेशानी नहीं होगी। onion juice का जो सल्फर कंटेंट होता है ये लिटरली आपके फॉलिकल्स को जाके एड्रेस करता है सीधा, और जो भी परेशानी है, may be dandruff, may be weak follicle जिसकी वजह से आपका हेयर फॉल बहुत स्पीड से हो जाता है, एनी पॉसिबल इशू ये उसको फिक्स कर देता है। क्या इससे फ्रिज होता है? जी बिल्कुल होता है। onion juice इतना स्ट्रांग होता है कि लिटरली आपके बालों में फ्रिज कर देता है, लेकिन हम फ्रिज को बाद में एड्रेस कर सकते हैं, अभी बालों को बचा लेते हैं। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ कि जब भी आप कोई रेमेडी कर रहे हो प्लीज़ बी फोकस्ड। उससे रिलेटेड अगर कुछ लेफ्ट राइट हो भी जाता है that can be addressed later on और बहुत आसानी से फिक्स हो जाएगा, राइट। तो अभी के लिए फ्रिज को झेल लेते हैं, बाल बचा लेते हैं। हमें तो अनियन सूट ही नहीं करता। देखिए आपको पैच टेस्ट लेना बहुत आवश्यक है और जब आप पैच टेस्ट ले लें, आपको कोई रेडनेस नहीं हो रहा, रैशेज नहीं हो रहे, वहाँ पे खुजली नहीं हो रही है, तो ये आपको सूट कर रहा है। A little bit of tinkling, जो टिकल सा होता है हल्का हल्का, वो चलेगा, पर रेडनेस और खुजली ये सब नहीं होना चाहिए। दैट मीन्स वो आपको सूट नहीं कर रहा, तब आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते।
बहुत स्मेल आती है जी, बिल्कुल आएगी। अब ये आपको डिसाइड करना है कि हेयर फॉल रोकना है, hair growth चाहिए या स्मेल, तो ये चॉइस तो आपको करनी पड़ेगी for sure. And believe me, hair growth हो जाएगी तो ये स्मेल धीरे धीरे ग्रेजुअली बिल्कुल कंप्लीट हो जाती है। बाद में तो हम प्रो हो जाते हैं, मतलब लिटरली सीधा प्याज ही रगड़ लें अपने बालों में। ऐसा करना नहीं है, बस बता रही हूँ कि इतने प्रो हो जाते हैं कि आदत हो जाती है, इतनी ज़्यादा स्मेल एग्जिबिट नहीं होती है। हमें तो बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हुआ था जब हमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया था। मैंने आपसे कहा ये बहुत स्ट्रॉन्ग रेमेडी है, इसीलिए फर्स्ट एप्लीकेशन जिन्होंने पहली बार ट्राई किया है उनको फर्स्ट एप्लीकेशन में बहुत सिवियर हेयर फॉल दिख सकता है फॉर श्योर, लेकिन सेकेंड एप्लीकेशन में ऐसा नहीं होना चाहिए। सेकेंड एप्लीकेशन से roots are little bit stronger, उनको पता है कितनी स्ट्रॉन्ग रेमेडी आ सकती है, तो सेकेंड टाइम में वो ऑलरेडी प्रिपेयर्ड रहते हैं और इतना हेयर फॉल आपको नहीं होता है। Normal ten twenty strands is just fine, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। हमारे पास तो शैलेट्स ही नहीं है। मैंने आपसे कहा कि आप कोई भी वेरिएंट ट्राई कर सकते हैं, लेकिन अगर हेयर फॉल और hair growth के लिए स्पेसिफिकली देख रहे हैं तो आपको शैलेट्स का ही इंतज़ाम करना पड़ेगा। बाकी भी कर सकते हैं और शायद बाकी भी रिजल्ट दे दे, पर शैलेट्स का शॉर्ट शॉर्ट है कि वो इस पर डेफिनेटली काम कर सकता है, करता है। नाउ onion juice को यूज करने का दूसरा तरीका, और वो है विद कैस्टर ऑयल। जी हाँ, एक बोल में आपको एक बड़ा चम्मच लेना है कैस्टर ऑयल, या जितना भी आप एप्लीकेशन कर रहे हैं उतनी ही क्वांटिटी आपको लेना है onion juice की। इन दोनों ही चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ऑब्वियसली इमिसिबल हैं, एक तेल है एक पानी है, मिक्स नहीं होगा, लेकिन फिर भी आप इसको अच्छे से स्टर करके एक सार करने की कोशिश कर लीजिए जितना होता है, और उसके बाद कॉटन पैड में इसको डिप करके just apply on your roots. जी हाँ, सिर्फ roots पर डिपॉजिट करना है, पूरे बालों में नहीं लगाना है। लेंस पर लगा सकते हैं, इट्स नॉट कि नहीं लगा सकते, पर मेन पर्पस ग्रोथ और हेयर फॉल कंट्रोल है, जो कि दोनों ही roots को एड्रेस करने से होगा। इसीलिए सिर्फ roots पर डिपॉजिट करते जाइए और ज़्यादा मसाजिंग की कोशिश मत कीजिए, हल्का हल्का जितना सॉफ्ट हैंड से कर सकते हैं उतना कीजिए। बालों को बांध दीजिए, रहने दीजिए दो घंटे के लिए और फिर हेड वॉश कर लीजिए। ये आपको करना है हफ्ते में दो बार। अगर आप इसको एज ए रेमेडी कर रहे हैं, आप इसके साथ कोई और रेमेडी नहीं करेंगे, क्योंकि जो अनियन है उसको पूरा मैजिक करने दीजिए, उसके बाद ही कोई और रेमेडी ट्राई कीजिए। हाँ, आप हेयर स्मूथनिंग के लिए लेंथ पर कुछ करना चाहते हैं वो आप डेफिनेटली कर सकते हैं, पर स्कैल्प के लिए और कुछ करने की कोशिश अभी फ़िलहाल मत कीजिए, क्योंकि इसको ही अच्छे से आपके पूरे स्कैल्प को सुधारने दीजिए, फॉलिकल्स को हेल्दी करने दीजिए, then you can do whatever you want. क्या हम इसको ओवरनाइट रख सकते हैं? देखिए, मैं कभी भी सजेस्ट नहीं करूंगी onion juice को ओवरनाइट रखना, it's a very strong remedy, इसीलिए दो घंटे सफिशेंट हैं और उसके बाद हेड वॉश कर दीजिए। हालांकि मैं ये भी बता दूं कि हमारे परिवार में preity prerna में इतने सारे लोग हैं जो ओवरनाइट लगा के सो रहे हैं और फिर लिख रहे हैं कि दीदी हमें तो कुछ नहीं हुआ, हमें तो बहुत बढ़िया, हमने ओवरनाइट लगाया।
देखिए, उनके बाल स्ट्रॉन्ग है, उनके हेयर फॉलिकल स्ट्रॉन्ग है, मे बी कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, लेकिन अगर आपके बाल ऑलरेडी ब्रिटल हैं तो इस तरह का एक्सपेरिमेंटेशन के लिए मैं आपको बिल्कुल भी प्रोत्साहित नहीं करूंगी। दो घंटे is sufficient and then wash your hair with normal shampoo. जो शैम्पू आप कर रहे हैं उसी से, लेकिन उसको डाइल्यूट करके पहले जड़ों को अच्छे से वॉश ऑफ कर लीजिए, क्योंकि वहीं पे ज़्यादा कैस्टर ऑयल बहुत थिक ऑयल होता है, इतना आसानी से निकलता नहीं है, इसलिए शैम्पू को डाइल्यूट करके roots को अच्छे से वॉश कर लीजिए and then let it wash बाकी की लेंथ को। ठीक है, क्या हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं? जी बिल्कुल भी नहीं। आप इसके बारे में पढ़ सकते हैं कि सुबह कटा हुआ प्याज आप दिन के खाने के लिए भी इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि वो ऑक्सीडाइज हो जाता है और उसकी प्रॉपर्टीज चेंज हो जाती हैं। इसीलिए onion juice को स्टोर करना या लंबे समय तक के लिए इस्तेमाल करने के लिए अगर आप बना रहे हैं, इट्स रॉन्ग। आप अनियन के जूस को पका सकते हैं। ये वाली वीडियो आप देख लीजिए जहां पर मैंने onion ऑयल प्रिपेयर किया है। इस प्रकार से आप कर सकते हैं, इसको स्टोर कर सकते हैं, पर onion juice को नहीं। onion juice को इस्तेमाल करने की विधि संख्या नंबर तीन, इसके लिए आपको चाहिए एक बड़ा चम्मच मेथी दाना यानी कि fenugreek सीड्स, और सिर्फ इतना पानी कि ये जो सीड्स हैं ये कंप्लीटली इसमें डूब जाएं। दैट्स इट, इससे ज़्यादा पानी आपको नहीं लेना है। नेक्स्ट मॉर्निंग, जी हाँ, ओवरनाइट के लिए सोक करना है। नेक्स्ट मॉर्निंग आप ये पानी एक बोल में ले लेंगे और जितना ये पानी है उतना ही आपको लेना है onion juice. ठीक है, उसी उसी समय ग्रेट करेंगे फ्रेश ऑल द टाइम, और अच्छे से मिला के चाहे तो स्प्रे बॉटल में ले लें या कॉटन की हेल्प से जस्ट अपनी roots पर आपको डालना है। सिंपल। कई लोगों को एप्लीकेशन में लगेगा अरे ये क्या है, इससे क्या होगा। जी इतना पावरफुल है ना कि आपकी जो एक्सपेंसिव से एक्सपेंसिव सीरम्स है ना, फेल। fenugreek आपकी लेंथ को शाइन प्रोवाइड करता है, तो आप इसको अपनी लेंथ पर भी लगा सकते हैं, एब्सोल्युटली नो वरीज। लेकिन क्योंकि हम यहाँ सिर्फ ग्रोथ और हेयर फॉल की बात कर रहे हैं तो roots पर अच्छे से अप्लाई कर लीजिए एंड उसके बाद रहने दीजिए दो से तीन घंटे जितना टाइम आपके पास है, और उसके बाद नॉर्मल शैम्पू कर लीजिए। स्मेल आएगी जी बिल्कुल आएगी, प्याज है भैया, कैसे खुशबू थोड़ी ना आ जाएगी। लेकिन आप लोगों को पेशेंट रहना है, ये रेमेडियल एक्शन है। जब भी आप कोई बदबूदार सा रेमेडी करें ना, इफ एट ऑल, बाल धोने के बाद सूखने के बाद बांध दीजिए, तो जितनी स्मेल आएगी आप ही को आएगी, किसी और के आपके आसपास नहीं आएगी। दैट्स वेरी वेरी सिंपल. तो ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ऑल्सो कुछ रीज़न ऐसे होते हैं हेयर फॉल के जो कि हमारे हाथ में नहीं होते, यानी कि हम आपको एक्सटर्नल एप्लीकेशन या इंटरनल डाइट भी नहीं बता सकते उनके लिए, जो कि होती है स्ट्रेस रिलेटेड। जी हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा अपने बॉडी को शॉक देते हैं किसी भी तरीके से, यकीन मानिए इसको कंट्रोल करना, जब आपको खुद चेत आएगी ना, आप तब भी उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। जी हाँ, तो इसीलिए अपनी बॉडी को कम शॉक दीजिए। अगर हेयर शेडिंग होती है तो यकीन मानिए हेयर फॉल अलग होता है, हेयर शेडिंग अलग होती है। इसीलिए मैं आपको कह रही हूँ कि हेयर शेडिंग के टुवर्ड्स मत जाइए, क्योंकि उसका कोई इलाज नहीं है, वो आपकी बॉडी खुद ही संभलती है।
इसीलिए नो स्ट्रेस एट ऑल, खुश रहिए भाई, दुखी होने का कोई कारण है ही नहीं। आप खुद ही अपने दिमाग में कारण बनाते रहते हो। इट्स ऑल गाला अराउंड यू, देखिए तो सही, इट्स ऑल हैप्पी। तो प्लीज रिलैक्स, ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, रिलैक्स करिए, preity prerna की वीडियोस देखिए, गाने वाने सुनिए और बस मस्ती करते रहिए। समझ में आया ना? I love you all, take really good care of yourself. Year end आ चुका है, नए रेजोल्यूशंस बनाने हैं, नए कैलेंडर्स मंगा लीजिए भाई, बहुत कुछ करना है अभी तो। बक अप एवरीबडी। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में विद समथिंग मैजिकल। तब तक के लिए लाइक करना तो आप भूलोगे नहीं, आई एम प्रिटी श्योर। नहीं हो तो सब्सक्राइब किए बिना आप जा ही नहीं सकते। देख लिया ना क्या क्या मैजिक होता है। मैं आप सभी से मिलती हूँ in the next one with something magical. Lots of love, take really good care of yourself.